FSB building धमाके पर सस्पेंस भी जारी है। रूस ने अभी तक घटना के बाहरी होने की बात अभी तक नहीं कही है कि किसी बाहरी का इसमें हाथ है। FSB और शहर के गवर्नर ने अलग अलग बयान दे दिए हैं। फिलहाल यूक्रेन ने भी घटना में शामिल होने से इनकार किया है। और आइए अब आपको दिखाते हैं कि इस धमाके पर अब तक क्या क्या कहा गया है, जो बयान सामने आए हैं वो क्या क्या है। इसीलिए कहा जा रहा है कि अभी तक इस घटना पर सस्पेंस बरकरार है। FSB ने कहा कि फ्यूल और लुब्रिकेंट्स में आग लगने की वजह से यह धमाका हुआ। रोस्तोव के गवर्नर कह रहे हैं इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट की वजह से यह आग लग गई है। ज़ेलेंस्की के एक सीनियर अधिकारी ने कहा कि घटना में यूक्रेन का हाथ नहीं है। अब इन बयानों को अलग अलग आप समझिए। यूक्रेनी अधिकारी ने यह भी कहा कि लेकिन घटना को हम इंजॉय कर रहे हैं। यह यूक्रेनी अधिकारी कह रहे हैं कि हम इस घटना को इंजॉय कर रहे हैं। अब सवाल यहां पर अतुल भारद्वाज सर यह है कि अभी FSB की तरफ से कुछ नहीं कहा गया, रूस कुछ कह नहीं रहा है कि यह हमला किसी ने किया, लेकिन
फ्रीडम ऐप से सीखकर क्या आप ताइवान अमरूद की खेती करते हैं? अगर ऐसा है तो आप अपने ताइवान अमरूदों को 1 करोड़ फ्रीडम ऐप के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
यूक्रेनी अधिकारी कह रहे हैं कि हम इसे इंजॉय कर रहे हैं। क्या मतलब निकाला जाए?
देखिए, ये जो हमला है, युद्ध तो दोनों के बीच में चल रहा है इस वक्त पर, और युद्ध में ऐसे हमले होना और ऐसे क्लैंडेस्टाइन ऑपरेशन होना भी बहुत जायज़ सी बात है। इसमें एक डायमेंशन जो और आती है, जो आजकल उभर के आई है, वो ये है कि ये चीन अब एक नेगोशिएशन कराने के, चीन ने एक फार्मूला दिया है, पीस फार्मूला, 12 पॉइंट फार्मूला दिया है। अब वो चीन ने जो फार्मूला दिया है, और चीन अभी रशिया पहुंचने वाले हैं और उनकी ज़ेलेंस्की के साथ भी एक वीडियो कॉन्फ्रेंस होने वाली है।
एक सवाल और भी कहा जा रहा है कि क्या ये अमेरिका का रिपर ड्रोन का बदला तो नहीं है?
यस, अमेरिका का भी इसमें वेस्ट का इन्वॉल्वमेंट तो है ही उसमें।
लेकिन इसमें चीन क्यों दखल अंदाजी कर रहा है, ये स्मार्टनेस क्यों प्ले कर रहा है चीन?
देखिए, चीन इसलिए दखलंदाजी कर रहा है क्योंकि चीन अब एक आपने देखा जैसे मिडल ईस्ट में भी, वेस्ट एशिया में चीन ने अभी एक डील कराई, पीस डील सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में। चीन अब बाहर निकल के आ रहा है और वो एक रोल प्ले करने की कोशिश कर रहा है, एक डिप्लोमेटिक रोल प्ले करने की कोशिश कर, लार्जर डिप्लोमेटिक रोल प्ले करने की कोशिश कर रहा है।
ठीक है,
अब वो ज़ेलेंस्की के साथ भी मीटिंग करेंगे और अगर आप ये देखें।
मतलब दोनों ओर से वो मीटिंग करके ये बताना चाह रहे हैं कि चीन शांति व्यवस्था की तरफ आगे रुख कर रहा है।
फ्रीडम ऐप से सीखकर क्या आप ताइवान अमरूद की खेती करते हैं? अगर ऐसा है तो आप अपने ताइवान अमरूदों को 1 करोड़ फ्रीडम ऐप के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।